हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप अपने घर में खुश होंगे और सुरक्षित होंगे और आप हमेशा अपनी फैमिली के साथ ऐसे हँसते मुस्कुराते रहे। दुआ करती हूँ हमेशा आप सभी के लिए। तो फ्रेंड्स मैं आपको काफ़ी दिन से बता रही थी कि मेरे गले में प्रॉब्लम है और मेरे से बात नहीं होती। तो असली जड़ ऐसे है कि मैंने लापरवाही बरती, मैंने प्राइवेट दवाइयाँ खाती रही और अपना टेस्ट नहीं करवाया। जब मैं हॉस्पिटल में गई तो मुझे बताया गया है कि मेरे अंदर जो एसिड था वो गले में फैल गया है, उस वजह से मुझे इन्फेक्शन हुआ है। तो वो मैंने दवाई लाई है, रात को भी खाई थी, सुबह भी खाई, बहुत फ़र्क पड़ा। अब मेरे से खाना भी खाया जा रहा है और बात भी हो रही है। यहाँ पे मेरे को वो स्वेलिंग आ गई थी, वो भी ख़त्म हो गई। एक महीने का कोर्स बताया है मुझे डॉक्टर ने। और फ्रेंड्स, यहाँ पे बारिश नहीं हो रही है सोलन में, बिल्कुल भी नहीं। और मौसम मतलब धूप आई हुई, कल हुई थी बारिश, मतलब इतनी ज़्यादा नहीं हुई, कम ही हुई बारिश यहाँ पे सोलन में। और आप सभी के मैं निवेदन करती हूँ, जहाँ पे ज़्यादा बारिश हो रही है वो सभी फ्रेंड्स नदी नाले के किनारे ना जाए, पहाड़ियों के पास ना जाए, सड़कों में जहाँ पे सड़कें बंद हो जाती है वहाँ ना जाए, अपने आप को सुरक्षित रखें और सेफ जगह पे रहें। पता नहीं होता कि कभी कुछ घटना घट जाए। और फ्रेंड्स, मैंने आज सारा काम किया, कपड़े भी धोए और घर का सारा काम किया, क्योंकि सब मेरे से तबीयत ख़राब होने की वजह से कुछ भी काम नहीं कर पा रही थी। और जो मैं प्राइवेट दवाइयाँ लाती थी उससे मेरे को नींद पड़ जाती थी, बस सोना सोना सोना, बस दवाई खानी सोना, बस यही वो रह गया था। और आज मैं बहुत अच्छा फील कर रही हूँ, आपके साथ मैं बात कर रही हूँ, बड़ी खुशी की बात है। आज मुझे मतलब ये है कि जो बातें मैं आपके साथ शेयर करती हूँ उसमें अपनी फैमिली के साथ भी कई बार ऐसी बातें नहीं शेयर कर सकती। आप मेरे साथ दिल से जुड़े हुए हैं, क्योंकि सोशल मीडिया में भी एक विश्वास वाली बात होती है जो आपके साथ में है और आपके ऊपर मुझे बहुत विश्वास है। मुझे समझ नहीं आता, क्योंकि देखो मेरे पास एक ही रूम है, किचन में अगर कुछ बनाती हूँ उसकी वीडियो डालूँ तो फिर भी मुझे ऐसे बोलेंगे डेली एक ही वीडियो डालती है, किचन में ही डालती है। कुछ मतलब समझ ही नहीं आता कि मैं आप क्या डालूँ। और आप प्लीज़ सभी मुझे सजेशन दें कि मैं किस विषय पे और कौन सी वीडियो डालूँ, थोड़ी सी हेल्प करें और मुझे सपोर्ट करें, क्योंकि मुझे बहुत ज़रूरत है। मुझे अपने बच्चे को बहुत आगे तक लेके जाना है। वैसे तो सभी करते हैं, पर मैं आप मैं अभी बता नहीं सकती सोशल मीडिया पे कि मुझ में मुझ पर कितनी जिम्मेवारी है। मैं अपने बच्चों की हेल्प करना चाहती हूँ। प्लीज़ आप मुझे सभी हेल्प करें, मुझे सपोर्ट करें। और मैं अभी कुछ नहीं बोलना चाहती। थैंक यू सो मच, आप सभी मेरा हेल्प करें। कई बार ऐसा हो जाता है कि हम अपनी पर्सनल लाइफ को हम सोशल मीडिया पे नहीं ला सकते हैं कि पर ये ये फ्रेंड्स कि आप मेरा साथ दें और जितना भी हो सकता है कि मैं मैं भी आपकी हेल्प करूँगी। इसीलिए मैं यूट्यूब में आना मेरा एक ही मकसद था कि मैं अपने बच्चे को पढ़ा सकूँ। और पहले पता नहीं था कि हम यूट्यूब में मुझे इतनी मेहनत करनी पड़ेगी, इतना मतलब टारगेट डालना पड़ेगा। पर जब पता चला फिर इसीलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि मुझे आप सभी सपोर्ट करना। मतलब हमारा घर चलाना भी बहुत मुश्किल होता है। मैं रेंट पे रहती हूँ, मेरे पास अभी कोई जॉब भी नहीं है और किसी की हेल्प नहीं है और बहुत दिक्कत में हूँ। बस मैं ज़्यादा नहीं बोलना चाहती, बस इतना समझ लो कि बस आपकी एक फ्रेंड्स मुसीबत में ही है। और फ्रेंड्स, आपसे उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी हेल्प करेंगे और मुझे आगे तक ले जा, लेके जाएँगे, मेरे बच्चे को पढ़ाई करवा, करवाने की में हेल्प करेंगे और मेरे घर का खर्चा भी बड़ी मुश्किल से चल पाता है और मैं बहुत मतलब मुसीबत में ही हूँ, समझो। ज़िंदगी में हालात कैसे भी होए, हमेशा हमें हँसते हुए गुजरना चाहिए और हमेशा हँसते हुए अपनी ज़िंदगी को गुजारना चाहिए। और कई बार ऐसा मुकाम आ जाता है, ऐसी घड़ी आ जाती है कि आँसू नहीं रुक पाते हैं। मैं इतना दिल दिल में कई बार बहुत रोती हूँ, नहीं आप चाहती हूँ कि आपके सामने मैं अपने कहानी रो पीट के आपके सामने लाऊं और मेरी बात को मज़ाक उड़ाया जाए, पर आप मेरी बात को प्लीज़ सीरियस लेना।